12 पास की है PCM के साथ वो कौन सा भर सकते हैं तो मगर ऐसा लगता है कि कुछ ट्रेड ऐसे हैं जिनके लिए वेकेंसी आई ही नहीं है यह सबसे बढ़िया है इस बार सबसादा वेकेंसी डिग्री डिप्लोमा या फिर PCM वालों के लिए सिरिफ और सिरिफ एक ही पोस्तों मैं श एक एसी रेफरेजेटर इन सभी के लिए आप जो है कौन-कौन सी पोस्त में जो है कौन-कौन से ट्रेड वाले लोग एलिजिबल है या फिर जो है आप कौन-कौन सी पोस्त भर सकते हैं उनका सभी का हम जो है एक डीटेल एनलेसिस करेंगे इस वीडियो में मैं उम्मीद कर सब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो को पूरा इंट देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि PCM वालों के लिए ठीक है या फिर जो डिग्री डिप्लोमा इन सभी के लिए कौन-कौन सी आप पूस्ट जो है भर सकते हैं तो हम एक एक करके सब्सक्राइब करेंगे यहाँ पर मैं हर एक चीज़ करूंगा और लास में आपको इसके लिए स्टैटर्जी वी बताऊंगा कि किस तरीके साब इसके तयारी कर सकते हैं वीडियो को पूरा इंट तक देखेंगे तो आपकी हर एक चीज़ हर एक डाउट क्लियर हो जाएगा नोटिफिकेशन में पोस्ट वाइस जो हैं पोस्ट कोड दिये हुए हैं उसी पोस्ट कोड के अधार पर मैं यहाँ पर आपको डिसकेशन करूंगा जैसे फिटर जर्नल के लिए अगर हम बात की जाए तो फिटर जर्नल में 3,4,7,9,10,12,16 यह सारी पोस्ट हैं जिसको आप भर सकते हैं जब हम नोटिफिकेशन को रीड करेंगे तो हमें ऐसा होगा कि नोटिफिकेशन में बहुत सारे वेकैंसी ऐसी है कि कुछ ट्रेड के लिए ही बनाए गई गई है मगर ऐसा लगता है कि कुछ ट्रेड ऐसे हैं जिनके लिए वेकैंसी आई ही नहीं है ठीक है तो ह इसी को फुल कर सकते हैं इस ट्रेड़ वाले नेक्स्ट है आपका जो मशिनिस कंपोजिट होते हैं जिन्हों ने यह वाला ट्रेड ले रखा है ठीक है तो वह 9-10-12-14-14 यह पोस्ट भर सकते हैं उसके बाद हम एलेक्टरिशन वायरमेन और वेल्डर यह सब उससे बढ़िया है इस बार सबस्यादा वैकेंसी इसी के अंदर ट्रेड में पाई गई है यहाँ पर देख सकते हैं आप 6 8 9 10 13 15 16 यह सारी की सारी जितने भी पोस्ट कोड है इन समीज के लिए एलिजिबल होते हैं एलेक्टरिश के लिए बहुत सारे ऑप्शन खुल जाते हैं इस बार के टेक्निशन वेकेंसी में जैसे 3 4 7 9 10 12 16 और 18 यह सारी के सारी पोस्ट कोड जो है वह आप फिल कर सकते हो ठीक है तो वैल्डर के लिए काफी अच्छा मौक है देखो इस चीज को अभी समझना है आपको कि इस चीज क अगे लिए सिर्फ आप एक ही है चार नंबर की पोस्ट कोड भर सकते हैं प्लंबर ट्रेड के जो स्टूडेंट होते हैं वह काफी कम भी होते हैं ठीक है नेक्स्ट हम बात करेंगे आटर फिटर की इसमें आप डीजल मेकैनिक या फिर जो है मोटर मेकैनिक में यहाँ पर ब नंबर की ठीक अगर हम आगे चलते हैं तो आगे इंस्ट्रूमेंट मेकैनिक जो होता है इसके लिए आप सिर्फ 16 नंबर बढ़ सकते हो यह वो ट्रेड है इसके एक तो देखो स्टूडेंट काफी कम होते हैं और वेकेंसी भी जो है दूसरे ट्रेड के मुकाबले काफी कम ह हैं मगर फिर भी जो कम स्टूडेंट है इनके बारे में भी हम पूरा डिसक्सेन करेंगे ऐसा नहीं है कि अगर इसमें कम स्टूडेंट है कम हैंसी है तो हम हर एक चीज मेंगे हरी ट्रेड का हर एक जरफायल का Sianaal पर नेक्स्त हम बात करेंगे 강ड हो लेसे पॉस्ट कोर्ड 600 काुओंब अब बाप्व पुछ रहात हैं कि पी इंए वाले स्टोटेंट है जीन सभी है डिग्री है लिक डिपलोमा है वह कौन शी पूस्ट कोड़ सकते तो डिग्री टिपलोमा या फिर possess पिस्प्स वालों या स्रिफ और सरफ subscribe सिल्फ हीáz वह आप एक नंबर भए सकते हैं लिटा काफे सारे स्टोड़ी पूछ रहे हैं कि जिन्हों में ट्वैल्ट की है पी सियाव का सकते हैं तो वह गला सकते हो फॉस्ج devote नमबर 15 पर है S&T की ठीक है signal and telecommunication की जो पोस्ट होती है 15 नमबर की पोस्ट है उसमें एक option दिया गया है कि आप जो है 10 प्लस 2 में अगर PCM है तो भर सकते हो स्रिफ वो एक ही पोस्ट है ठीक है तो यह जीजे थी मेरी तरफ से आप लोगों के लिए अगर आप technician की तयारी कर रहे हैं तो मैं आप लोगों को सभी को एक चीज रिकमेंड करूँगा कि यह जो वीडियो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इसको जरूर देखना इसमें मैंने पूरा डीटेल में डिसकस किया है कि आपको रोज-रोज कितने घंटे पढ़ना है क्या आपका time table होना चाहिए किस तरीके साब को तयारी करनी है क्या target रखना है कितने घंटे पढ़ना है साइंस की तयारी कैसे कर रही है तो इस वीडियो को जरूर देखना लिक में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है अगर इन पोस्ट से या ट्रेट से रेलिट अगर कोई